नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel hashtag agribychandan. दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं UPCATET के 2018 का पेपर, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यदि आप UPCATET की तैयारी करें तो आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दें, जिससे आने वाला वीडियो आप तक जरूर पहुंचे। दोस्तों इसके बाद हम दो हज़ार अट्ठारह, उन्नीस और 2020 का जो है UPCATET का पेपर सॉल्व कराएंगे, तो आप हमारे चैनल पर बने रहें, जिससे हमारा मोटिवेशन बने बना रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चौंतीस। दोस्तों कुछ ही क्वेश्चन इसके नहीं हैं, तो वैसे भी इसका पेपर तो मिलता नहीं है। तो चलिए जो शुरू करते हैं। जो क्वेश्चन नंबर है चौंतीस, which fruit tree goes in dormancy during summer season. Summer season में किस ट्री की जो होती है डॉर्मेंसी सीजन में चली जाती है, तो इसका राइट आंसर है आपका सी, बेर जो है। क्वेश्चन अगला प्रश्न है, the nature of nutmeg Myristica fragrans plant जो है ये आपके एवरग्रीन एवं डाइसियस नेचर के होते थे, इसका राइट आंसर सी। अगला प्रश्न है बॉटनिकल नेम ऑफ तारो, तो इसका राइट आंसर है बी, कोलोकेसिया एस्कुलेंटा। अगला प्रश्न है which of the following is suitable for hanging garden, तो इसका जो राइट आंसर है आपका डी है, जो आपका जेब्रिना पेंडुला है, ये हैंगिंग गार्डन के लिए सूटेबल काफ़ी। हैंगिंग गार्डन होते क्या है दोस्तों, आप देखे होंगे बड़े बड़े बंगले में तो जो दीवार पे ऐसे लगे रहते हैं बड़े बड़े आपके गमले छोटे छोटे, तो उसी में जो पौधे लगे रहते हैं हैंगिंग लटकाए हुए, तो यही होते हैं आपके हैंगिंग गार्डन। तो जो आपका यह है ड्रेकीनिया सैंडीरिनिया, इसे लकी बम्बू कहते हैं, ये आपका लकी बाम्बू है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, pruning in damask rose is done in the month of, तो इसका राइट आंसर है बी, दिसंबर मंथ में करते हैं। Question number thirty nine, the limiting amino acid in green vegetable, तो इसका राइट आंसर है मेथियोनिन। मेथियोनिन जो है आपके लेग्यूम्स में भी इसकी डिफिशियंसी पाई जाती है, और जो लाइसिन है ये आपका सीरियल्स में इसकी डिफिशियंसी पाई जाती है, सीरियल्स में इसकी डिफिशियंसी पाई जाती है। और जो आपका ये ट्रिप्टोफैन है ये आपका इंडोल एसिडिक एसिड का जो है ये प्रिकॉजर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी जो है आपका nectarine differ from peach only in having, तो इसका राइट आंसर है आपका बी है, स्मूथ स्किन। अगला प्रश्न जो है why bacteria does not get affected by its own restriction enzyme. जो बैक्टीरिया है वो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के द्वारा खुद को क्यों इफेक्ट नहीं करता है, क्योंकि उसमें जो होता है मेथी methylation of adenine and cytosine की वजह से वो खुद को अफेक्ट नहीं करता है, वो दूसरों को अफेक्ट करता है। तो इसका राइट आंसर है डी।
Question number 42, bacteria containing recombinant plasmid are often identify which process. तो इसका राइट आंसर जो है producing antibodies specific for each bacterium containing a recombinant plasmid. Question number 43, the four ribonucleotide triphosphate incorporated into mRNA. तो इसका राइट आंसर है आपका साइटोसिन, यूरेसिल, एडेनिन और ग्वानिन। तो दोस्तों आप इसमें थोड़ा सा देख लेना आंसर इसका थोड़ा सा आप मैच कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 44 जो है आपके हैं, गोल्डन राइस को किसने डेवलप किया था? तो इसका राइट आंसर है ये पोट्रिकस ने डेवलप की थी। जो गोल्डन राइस है ये बीटा कैरोटीन का रिच सोर्स है, जो आपका इंडोल एसिटिक एसिड का सॉरी जो विटामिन ए का प्रिकॉजर है। जो गोल्डन राइस है आपका बीटा कैरोटीन रिच है। Question number 45, genetic code is called degenerate because, क्योंकि इसका राइट आंसर है D, some amino acid have more than one one codon. एक एक कोडान को एक से अधिक जो है एमिनो एसिड कोड करते हैं। Question number 46, generation of which one of the following require back crossing. तो इसका राइट आंसर है आपका ए, जो है near isogenic line. Question number 47, which of the following is unique to eukaryotic mRNA synthesis के लिए? तो इसका राइट आंसर है आपका ए, जो है polycistronic mRNA. Question number 48, name of RNA typically 76 to 90 nucleotide in length that act as a temporarily carrying of amino acid from cytoplasm to ribosomes during protein synthesis के समय। तो इसका राइट आंसर है आपका ए है आपका tRNA, transfer ribosomal nucleotide acid, nucleic sorry nucleic acid. Question number 49, who coin the term biotechnology? तो इसका राइट आंसर है आपका सी, कार्ल इर्की ने दिया था 1919 ईस्वी में बायोटेक्नोलॉजी। क्वेश्चन नंबर 50, which are separate two strand of DNA double helix during the replication. तो इसका राइट आंसर है आपका डीएनए हेलिकेज, ये आपका एंजाइम है जो डीएनए डबल हेलिक्स को क्या होता है, सेपरेट करता है। तो question number forty fifty one, name of the pyrimidines base में present only in RNA but not in DNA. तो इसका राइट आंसर है आपका यूरेसिल जो है ओनली आपका डीएनए आरएनए पाया जाता है, और जो डीएनए होता है साइटोसिन पाया जाता है यूरेसिल की जगह पे।
एक क्वेश्चन काफ़ी पूछ लिया जाता है आपका, सॉरी, जो डीएनए में पाया जाता है यूरेसिल की जगह पर उसमें थायमिन पाया जाते हैं, सॉरी, जो डीएनए में आपके थायमिन पाया जाता है, थायमिन जो है आपका पाया जाता है। तो कभी कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि एडेनिन और थायमिन के बीच में जो बॉन्ड होता है तो इसमें डबल बॉन्ड पाया जाता है आपका ग्वानिन और आपका साइटोसिन में आपका ट्रिपल बॉन्ड पाया जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से काफ़ी प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो question number 52, most abundant protein on earth, तो इसका राइट आंसर सी है, जो रुबिस्को है प्रोटीन है, यह सब काफ़ी मात्रा में पाई जाती हैं अर्थ पे। क्वेश्चन नंबर 53 है, cereals are deficient in which amino acid, तो इसका राइट आंसर है आपका लाइसिन जो है, लाइसिन जो है आपके सीरियल्स में डिफिशियंसी पाई जाती है। मेथियोनिन जो है तो आपका ये लेग्यूम्स में इसकी डिफिशियंसी पाई जाती है। तो question number 54, who develop an anther culture technique for production of haploid in the laboratory, तो इसका राइट आंसर है गुहा और महेश्वरी ने उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में एंथर कल्चर टेक्निक को डेवलप किया गया था, जो हैप्लॉयड का प्रोडक्शन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है लेबोरेटरी में। अगला प्रश्न है, which stain is usually use for visualising the DNA under ultraviolet radiation, तो इसका राइट आंसर है आपका इथीडियम ब्रोमाइड जो है इसका यूज करते हैं जब आप इसका यूज करते हैं, ठीक। Question number 56, which branch of forestry is similar as agronomy in agriculture, तो इसका राइट आंसर है आपका silviculture. Question number 57, who coin the term social forestry, तो इसका राइट आंसर है आपका बी है, जो जैक वेस्टोबी है, ये 1980 ईस्वी में सोशल फॉरेस्ट्री टर्म दिया था। क्वेश्चन, अगला प्रश्न है, what type of forest found maximum in India, तो इसका राइट आंसर है ए। अगला प्रश्न है, thinning operation in irregular forest are called, तो इसका राइट आंसर है आपका डी। अगला प्रश्न है, Chipko movement at tree hugging was popularised by, तो इसका राइट आंसर जो है सुंदरलाल बहुगुणा, इन्होंने इनकी हाल ही में भी मृत्यु हो गई है। तो इसमें होता क्या था, जो चिपको आंदोलन था, पेड़ों को बचाने के लिए ये लोग पेड़ों के चिपक जाते थे, जिससे लोग पेड़ों को काटे ना। तो ये उत्तराखंड में इसका स्टार्टिंग हुआ था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये मूवमेंट। अगला प्रश्न है जो है, volume of tree logs by the quarter girth formula is calculated as, तो इसका राइट आंसर है आपका बी। अगला प्रश्न, in the forestry operation of tending which of the following is not included, तो जो आपका सॉइल वर्किंग है ये नहीं इंक्लूडेड है आपके फॉरेस्ट्री ऑपरेशन में। अगला प्रश्न, जो अमेजन फॉरेस्ट है are the part of which continent and spread in how many country, तो इसका राइट आंसर है आपका साउथ अमेरिका।
इसका साउथ अमेरिका में और नाइन कंट्रीज़ में स्प्रेड है। तो जो सबसे ज़्यादा एरिया होती है वो आपके ब्राज़ील में, सॉरी ब्राज़ील में लगभग ये आपका 58% इसका एरिया कवर है आपका अमेजन फॉरेस्ट का। अमेजन फॉरेस्ट को जो है धरती का हृदय भी कहते हैं, इसे धरती का हृदय भी कहते हैं। एक आपका अमेजन नदी भी है, ये जो विश्व अमेजन नदी जो है एक सॉरी जो अमेजन नदी है यह विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी है और बड़ी में करें तो विश्व की सबसे बड़ी नदी है। ये जो अमेजन नदी है यह विश्व की सबसे बड़ी, अगर वॉल्यूम में बात करें तो सबसे बड़ी है, और इसकी लंबाई में बात करें तो ये आपकी लंबाई में आपकी दूसरी, दूसरा स्थान है इसका लंबाई में, और लंबाई में जो पहला स्थान है नील नदी का है। अगला प्रश्न है, the the number of major forest type available in India as per Champion and Seth के अकॉर्डिंग। तो उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में उन्होंने जो है मेजर इंडियन फॉरेस्ट है उसे पांच टाइप के बताए थे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव है, the highest Indian forest service post in ministry of ministry of environment forest and climate change at the government of India. तो इसका जो हाईएस्ट जो पोस्ट है वो आपका डीजी फॉरेस्ट का पोस्ट है, डायरेक्टर जनरल। अगला प्रश्न है, among the following the first state of India which introduce the T and V system, training and visit system. तो इसका राइट आंसर है आपका डी, राजस्थान के कैनाल एरिया में और मध्य प्रदेश के चंबल एरिया में इसे इंट्रोड्यूस किया गया था फर्स्ट टाइम। अगला प्रश्न है, the first element of Aristotle model of communication is exactly. तो इसका जो फर्स्ट मॉडल था स्पीकर था, स्पीकर स्पीच ऑडियंस, इनके जो मॉडल थे। अगला प्रश्न जो है, गोल सीकिंग या गोल डायरेक्टेड बिहेवियर या एक्टिविटी इज नो एज। तो इसका राइट आंसर है बी, मोटिवेशन। अगला प्रश्न है, the expression of end in a number value to be achieve in a period of time is called. तो इसका राइट आंसर है A, goal. The term entrepreneur is first defined by, तो फर्स्ट डिफाइन किए थे रिचर्ड कैंटिलिन ने फर्स्ट टाइम डिफाइन किया था।
क्वेश्चन नंबर 71 जो है, Panchayati Raj system was formalised in 1992 by which amendment of act of Indian constitution. भारतीय संविधान में के किस संशोधन में जो है पंचायती राज को जोड़ा गया था? तो जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था ये उन्नीस सौ बानवे, कभी कभी आपको उन्नीस सौ तिरानवे भी मिल जाएगा। तो ये उन्नीस सौ बानवे से तिरानवे में हुआ था, तो कभी भी दोनों ऑप्शन कभी मिल सकते हैं आपको। तो उसमें क्या होता है, नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया था, तो पंचायती राज सिस्टम को जोड़ा गया था, जो आपका आर्टिकल, आर्टिकल दो सौ तिरालीस, सॉरी दो सौ तिरालीस एंड दो सौ तिरालीस क से, दो सौ तिरालीस क से आपके दो सौ, दो सौ तिरालीस य द तक है ये। अगला प्रश्न, the term innovation decision process was given by, तो इसका राइट आंसर एवरेट एंड रोजर ने इंट्रोड्यूस किया गया था, ने दिया था। अगला प्रश्न है, the learning is a purposeful is related with which of the following principle of learning. तो इसका राइट आंसर है सी, प्रिंसिपल ऑफ रेडीनेस। अगला प्रश्न है, community development programme in India was started on, तो इसका राइट आंसर है आपका second October 1952। The hopper burn in D in paddy is caused by, तो इसका राइट आंसर है आपका बी जो है ग्राम ब्राउन प्लांट हॉपर के द्वारा ये होता है। जो आपका ग्रीन लीफ हॉपर है इसके थ्रू आपका टुंगरू डिजीज होता है, टुंगरू डिजीज। अगला प्रश्न है, pterothorax is the collective name of, तो इसका राइट आंसर है सी है मेसोथोरेक्स एंड मेटाथोरेक्स। क्वेश्चन अगला प्रश्न है, phylum Arthropoda is classified into कितने क्लास में इसको क्लासीफाइड किया गया, तो इसका राइट आंसर है आपका डी जो है। आपको ये कभी कभी पाँच क्लास दिख सकता है, कहीं कहीं आपको छः क्लास मिल सकता है, तो इसका राइट आंसर है यहाँ पे फाइव। तो question number 78, what structure protect the mid gut from the abrasion by the food particle, तो इसका राइट आंसर ये कहेंगे पेरिट्रॉफिकल मेम्ब्रेन है जो है ये प्रोटेक्ट करता है मिड गट को abrasion by the food particle के द्वारा। अगला प्रश्न है जो आपका है, in insect which structure collect and excrete uric acid, तो इसका राइट आंसर है आपका मैल्पीजियन ट्यूबुल। अगला प्रश्न है, mustard fly belonging to which order, तो इसका राइट आंसर है आपका हाइमेनोप्टेरा जो है।
अगला प्रश्न है which structure would never be sorry which structure would never be found on insect prothorax, तो इसका राइट आंसर है आपका स्पाइरकल्स। अगला प्रश्न विच ऑफ द देम मतलब इंटरनल ग्रेन फीडर जो है कौन सा है, तो जो पल्स बीटल है आपके इंटरनल ग्रेन फीडर्स होते हैं, जो आपके खपरा बीटल्स हो गए, राइस मॉथ हो गए और इंडियन मिल मॉथ हो गए, ये आपके एक्सटर्नल जो है ग्रेन फीडर हैं। और जो आपके राइस वीविल हैं ये आपके एक्सटर्नल ग्रेन फीडर हैं। जो ये होते क्या है, ये डैमेज या जो पल्स बीटल होते हैं ये डैमेज या ब्रोकन ग्रेन को ही सिर्फ फीड करते हैं। अगला प्रश्न है जो है head capsule of insect is consisting of different segment, तो इसका राइट आंसर है आपका सिक्स सेगमेंट है। Question number eighty four, the process of develop of disease in the host is called, तो इसका राइट आंसर है आपका इन्फेक्शन। जो पैथोजन सिटी होती हैं ये होते हैं क्या है कि रोग पैदा करने के लिए एक पैथोजन की जो रिलेटिव क्षमता होती है उसे पैथोजन सिटी कहते हैं। और जो आपका है पैथो पैथोजेनेसिस होते हैं ये होते हैं कि रोग उत्पन्न करने वाले मेटाबॉलिक घटनाओं की श्रृंखला जो है वो पैथो पैथोजेनेसिस कहलाते हैं। और जो आपके कॉलोनाइजेशन होते हैं क्या ये आपके कॉलोनी होते हैं जो बनाते हैं आपके होस्ट के अंदर। तो अगला प्रश्न है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मतलब ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया कौन सा है, तो इसका राइट आंसर आपका क्लेवीबैक्टर जो है ये आपके ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है। जेंथोमोनास, रेलिस्टोनिया और इरविनिया ये सब जो है आपके ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है। जो ग्राम जो जितने भी आपके मोनास हैं, ठीक, जितने भी आपके मोनास हैं ये आपके सब ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया होते हैं। जितने भी आपके कोकस हो गए आपके और बैसिलस हो गए और जितने भी रॉड से बैक्टीरिया हो गए ये आपके ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होते हैं। तो कोकस और बैसिलस हैं आपके जितने भी आगे आएंगे बीच में ये आपके ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होंगे। अगला प्रश्न जो है Pythium is generally associated with one of the following disease, तो इसका राइट आंसर है आपका बी जो है डैम्पिंग ऑफ। अगला प्रश्न है a parasite that kill host tissue in advance of penetration and then live saprophytically is known as, तो इसका राइट आंसर है आपको necrotrophs, sorry necrotrophs. Question number eighty six sorry eighty eight जो है yellow vein mosaic of okra is transmitted by, तो इसका राइट आंसर है आपका बी जो है वह वाइट फ्लाई के थ्रू ट्रांसमिटेड होते हैं। वाइट फ्लाई के थ्रू और ट्रांसमिटेड होने वाले डिजीज जो है आपके आपका टोमेटो टोमेटो लीफ कर्ल हो गया आपका, और चिली लीफ कर्ल जो है आपके, चिली लीफ कर्ल, ये आपके जो है दो के थ्रू ट्रांसमिटेड होते हैं। कभी कभी आपको वाइट फ्लाई भी मिल जाते हैं और आपके थ्रिप्स की वजह से भी ट्रांसमिट होते हैं। जो है आपका जो थ्रिप्स थ्रू जो है आपके बड नेक्रोसिस ऑफ ग्राउंड नट हो जाते हैं, bud necrosis of ground nut जो है ये जो आपके ट्रांसमिटेड होते हैं थ्रिप्स के थ्रू होते हैं, और एफिड के थ्रू जो है ट्रांसमिटेड होने वाले जो कुछ डिजीज़ हैं आप देख सकते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो आपका पोटैटो लीफ रोल हो गया आपके, पोटैटो लीफ रोल, और आपका बंची टॉप आप बनाना हो गए, और आपका क्या मोजे का पपाया और काउपी हो गया, काफ़ी इंपॉर्टेंट डिजीज़ है। अगला प्रश्न है fungicide commonly known as the Kittelsen killer के नाम से जाना जाता है। तो जो कैप्टान है, एक किटलेंसन जो है उन्नीस सौ बावन ईस्वी में कैप्टान की खोज की थी जो फंगिसाइड के रूप में, जिसे कैटलिंसन किलर के नाम से जाना जाता है। उन क्वेश्चन नंबर अगला प्रश्न है, which of the most widely distributed plant parasitic nematode throughout the world. तो इसका राइट आंसर है आपका डी, मेलाइडोगाइनी। अगला प्रश्न है, root knot nematode belonging to genus. तो इसका राइट आंसर है आपका ए, जो है मेलाइडोगाइनी। अगला प्रश्न है, which of the following internally seed borne disease. तो इसका राइट आंसर है डी आपका लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो। अगला प्रश्न है, with the rise in price if there is rise in the total expenditure elasticity of demand is term as the highly elastic. Right answer A. 94, which of the following is, is not one of the their three R S credit. Three R S credit में नहीं है कौन, तो इसका जो है रिस्पेक्ट है ये नहीं है। और आपका returns, repayment of capacity, risk bearing ability, ये सब आपके आर एस क्रेडिट है। अगला प्रश्न है जो है elasticity of production is equal to, तो इसका राइट आंसर है सी। अगला प्रश्न है व्हेन जब टोटल प्रोडक्ट इंक्रीज, तो इसका जो राइट आंसर है मार्जिनल कॉस्ट बिकम जीरो होता है। अगला प्रश्न है the percentage change in the quantity demanded of a commodity divided by percent change in its price is known as, तो इसका राइट आंसर है B, price elasticity of demand.
अगला प्रश्न, at zero level of output the total cost is equal to आपका फिक्स्ड कॉस्ट, इसका राइट आंसर डी। अगला प्रश्न है, which is not related with perfect market. Perfect market से जो रिलेटेड नहीं है तो इसका राइट आंसर है C, few seller are available. अगला प्रश्न है, want satisfied power of good is known as, तो इसका राइट आंसर है यूटिलिटी। अगला प्रश्न है, net worth is equal to the total asset minus total liability. अगला प्रश्न, the headquarter of P P V and F R A is located at, तो इसका राइट आंसर है आपका डी, फ्रांस, आपका जिनेवा, सॉरी दोस्तों इसका आप थोड़ा इसका देख लीजिए, उसमें थोड़ा मुझे कन्फ्यूजन हो रहा है। तो इसका एक्चुअली जो है plant protection varieties and farmer right act जो है ये आपका, इसका हेडक्वार्टर जिनेवा में है, आपका स्विट्जरलैंड में, जिनेवा स्विट्जरलैंड। तो एक बार थोड़ा आप इसका देख लीजिए, इसका थोड़ा सा कन्फ्यूजन है। अगला प्रश्न जो है, the tag colour of foundation seed class का, तो इसका राइट आंसर है आपका B, white colour. Question number 104, why the wheat seed through self pollinated need processing, तो इसका राइट आंसर है आपका बी, सॉरी इसका राइट आंसर है आपका डी जो है, for enhance seed longevity, longevity. अगला प्रश्न है, the planting ratio of hybrid seed, hybrid rice seed production, तो इसका राइट आंसर है six into two. Question number 106, seed fortification denote the nutrient soaking, तो इसका right answer B. Question number 107, normally the number of field inspection made for self pollinated seed crop is, तो इसका राइट आंसर है आपका 3। अगला प्रश्न है, a line joining the point of same elevation is called, तो इसका राइट आंसर है बी, आपका कंटूर लाइन। क्वेश्चन नंबर 109, doubling the speed of centrifugal pump the power requirement is increase by, तो इसका राइट आंसर है आपका सी होता है 8 टाइम। क्वेश्चन नंबर 110, in drip irrigation water flow from the emission point through the soil by, तो इसका राइट आंसर है आपका ए, इन्फिल्ट्रेशन। क्वेश्चन नंबर 111, the land grading the cut fill ratio usually vary between, तो इसका राइट आंसर है आपका ए है जो 1.2 से 1.6।
क्वेश्चन नंबर 112 जो है, the bund constructed between two contour bund so as to limit the horizontal spacing to be maximum require called. तो इसका राइट आंसर है आपका बी, सप्लीमेंटल बंड। अगला प्रश्न, the clay minerals are called. तो इसका राइट आंसर है बी आपका है सेकेंडरी मिनरल्स। क्वेश्चन नंबर 114, which is the active soil forming factor. तो इसका राइट आंसर है आपका सी, क्लाइमेट और आपके जो है ऑर्गेनिज्म, ये दो है जो आपके एक्टिव फैक्टर्स हैं। टोपोग्राफी, पेरेंट मटेरियल्स और टाइम, ये जो है आपके पैसिव फैक्टर हैं आपके, ये आपके पैसिव फैक्टर हैं। क्वेश्चन नंबर 115, arrangement of soil particles is called. तो इसका राइट आंसर है आपका सॉइल स्ट्रक्चर्स। जो सॉइल टेक्सचर होते हैं ये क्या होता है कि relative proportion of the sand, silt और क्ले को आपको सॉइल टेक्सचर कहते हैं। अगला प्रश्न जो है, the most abundant group of micro organism found in the cultivated soil. तो इसका राइट आंसर है जो आपके बैक्टीरिया होती है। यदि आपसे पूछ ले जो एसिडिक सॉइल में सबसे ज़्यादा किसका पॉपुलेशन रहता है, तो पहले आपका फंजाई रहेगा, देन आपका बैक्टीरिया, देन आपका एक्टिनोमाइसिटीज, फिर देन आपका एल्गी रहेगा। तो यदि आपसे अल्कलाइन कंडीशन में पूछ लें तो आपका एक्टिनोमाइसिटीज जो है सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन रहेगा, देन आपका बैक्टीरिया, फिर देन आपका फंजाई। जो बैक्टीरिया की जो पीएच होती है वो आपका 6.5 टू 8 पीएच पे ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। और फंजाई की बात करें तो सॉरी फंजाई जो होती हैं ये आपके 4.5 टू 6.5 पीएच पे ज़्यादा ही डोमिनेट रहते हैं। क्वेश्चन नंबर 117, the enzyme involve in the breakdown of starch into maltose. इसका राइट आंसर है आपका A, maltase enzyme. Question number 118, according to land capability classification the soil which are not suitable for crop cultivation belonging to. तो इसका राइट आंसर है डी है, जो आपका क्लास 7 है। तो क्वेश्चन नंबर 119, buffering capacity of soil means resistance to soil, resistance to change in soil pH. तो इसका राइट आंसर है डी।
Question number 120, the number of soil texture classes are, तो इसका राइट आंसर है आपका ए, जो है 12 है आपके soil texture classes. Question number 121, the permissible maximum biuret content in urea produce in India, तो इसका राइट आंसर है आपका सी, 1.5%। यदि आपका जो वही पूछ लें, जब, जब फोलियर, फोलियर स्प्रे करते हैं तो 0.25% जो है बायूरेट का कंसंट्रेशन रहता है जब फोलियर स्प्रे करते हैं तब। अगला प्रश्न है जो है the ratio of crop evapotranspiration and reference evapotranspiration is known as, तो इसका राइट आंसर है बी होता है क्रॉप कोएफिशिएंट। अगला प्रश्न, the current meter is use for measuring of the, तो इसका राइट आंसर है ए, स्ट्रीम फ्लो वेलोसिटी। अगला प्रश्न, in tractor one of the gear, one of the rear wheel to rotate slower या faster than other with arrangement of, तो इसका राइट आंसर है आपका डी होता है डिफरेंशियल। क्वेश्चन नंबर 125, in deep furrow opener is called, तो इसका राइट आंसर है आपका सब सॉइलर। अगला प्रश्न है, the most commonly use furrow opener in drill in seed drills, इसका राइट आंसर जो आपका है सी, जो है कि सोवल टाइप होता है, ये आपके मोस्ट कॉमनली यूज करते हैं इसका सीड ड्रिल्स में। फिर देन इसका, फिर इसके बाद जो है सोक टाइप का यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर 127, what happen with increase in spray pressure in liquid pressure, तो इसका राइट आंसर है आपका D, decrease in droplet size. Question number 128, evaporimeter is suitable for heat sensitive product, तो इसका राइट आंसर जो है आपका बी, आपके फॉलिंग फिल्म में। क्वेश्चन नंबर 129, the solar energy can be capture by means of, तो इसका राइट आंसर है आपका फोटोसिंथेसिस। क्वेश्चन अगला प्रश्न, the mode of heat transfer is commonly applied for most of the grain dryer के लिए आपका है बी, इसका राइट आंसर होता है कंडक्शन। क्वेश्चन नंबर 131, द डिसबडिंग इज डन, तो इसका राइट आंसर है around 10 days. The calf hoof vaccine follows, तो दोस्तों इसका थोड़ा इसका आंसर में भी सी हो सकता है, थोड़ा आप इसका आंसर एक बार देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 133 जो है आपका है Kangeyan is a breed of, तो इसका राइट आंसर जो है सी है। The percentage of GDP contribute by the animal husbandry to Indian economy, तो इसका जो राइट आंसर है आपका 4.1%।
क्वेश्चन नंबर 135, देखिए ये दोस्तों ये जो 135 और 36 है आप इसे भी थोड़ा सा देख लीजिए क्योंकि इसका आंसर काफ़ी खोजे, इसका सही से मिला नहीं। तो इसका आंसर जो है 135 है lordosis is a oestrus behaviour exacted by, तो इसका आंसर जो है मे बी सी हो सकता है। और इसका जो है 136 का आपका female animals that have not been bred, तो इसका राइट आंसर तो एग्जैक्ट मुझे नहीं पता है, मे बी इसका आंसर डी हो सकता है। तो ये दो क्वेश्चन आप थोड़ा सा मिल जाए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर इसका आंसर मुझे दें। क्वेश्चन नंबर 137 है जो colostrum is rich in the immunoglobulin, तो इसका राइट आंसर है आपका ए है, I G capital G. Question number 138, मतलब मोस्टली फ्लोसिंग इज प्रैक्टिस इन, तो इसका राइट आंसर है आपका सी है, इसका जो है सीप में करते हैं फ्लशिंग का। Question number 139, commercial layer start laying around, जो है ये आपका जो अंडे देने लग काम करती है मुर्गी, वह 20 वीक से स्टार्ट करती हैं। क्वेश्चन नंबर 140, the enzyme increase the rate of chemical reaction wise, इसका राइट आंसर है आपका B, decreasing the requirement of activation energy. Question number 141, vitamins often act as, तो इसका राइट आंसर है ए, जो है कोएंजाइम। विटामिन जो होते हैं वो एनर्जी नहीं देते हैं। क्वेश्चन नंबर 142, glycine rotate at the plane of polarize light toward, तो इसका राइट आंसर है आपका सी, नाइदर राइट या लेफ्ट, लेफ्ट। क्वेश्चन 143, question number, the average number of amino acid present in the single turn of a helically wound polypeptide, तो इसका राइट आंसर है आपका बी है, 3.6। द क्वेश्चन नंबर 144, the enzyme that link in the glycolysis with Krebs cycles, तो इसका राइट आंसर आपका पायरुवेट काइनेज। अगला प्रश्न जो है nitrate assimilation process involve in the transfer of, तो इसका राइट आंसर जो है सी, सी 8 इलेक्ट्रॉन इन मेज प्लांट में। Carbon dioxide carbon dioxide fixation take place by the C four pathway, इसका राइट आंसर डी। अगला प्रश्न है the a phospholipid which contain more than two fatty acyl chain, तो इसका राइट आंसर है डी आपका है फास्फोटिडाइल ग्लिसरॉल।
क्वेश्चन नंबर 148 जो आपके RNA is the highly susceptible to alkaline hydrolysis because, तो इसका राइट आंसर है आपका B, its two hydroxy group cause the intramolecular cleavage of photo phosphodiester backbone. Question number 149, difference between animal and plant cell, तो इसका राइट आंसर है जो आपका सेल वॉल। अगला प्रश्न है which one of these does not require two more loci, तो इसका राइट आंसर है आपका A dominance. Question number 151, what is the incorrect, what is the incorrect about individual belonging to single clone, तो इसका राइट आंसर है they don't show inbreeding depression. अगला प्रश्न है in back cross program the average proportion of genesis from recurrent parent in B C four, तो इसका राइट आंसर है सी 96.87%। अगला प्रश्न, in case of dominant epistasis the segregating ratio, तो इसका राइट आंसर है सी twelve into three into one. Question number एक सौ चौवन, possible blood group of progeny of cross A B multiply one, तो इसका जो राइट आंसर है D, both A and B. Question number 155, if there are the two segregating gene then smallest perfect F two population will have, तो इसका राइट आंसर ए है 16 इंडिविजुअल। क्वेश्चन नंबर 156, on the basis of expression of heterosis which one of the sequence is correct, तो इस दोस्तों इसका जो है आंसर होता है मे भी हो सकता है इसका B, hybrids, synthetics and composite. दोस्तों एक क्वेश्चन है जो कुछ थोड़ा सस्पेंशन है, तो आप इसका आंसर बता सकते हैं हमें कमेंट बॉक्स में 156 का, तो इसका जो है मे भी हो सकता है B. Question number 157, which one of this is a double monosomic, तो इसका राइट आंसर है आपका two minus one minus one. Question number 158, the super superior isogenic lines are known as, तो इसका राइट आंसर जो है मल्टी लाइन वैरायटी के नाम से भी जाना जाता है।
Question number 159, in polymerase chain reactions how many thermal cycle will be required to theoretically generate a minimum of 1 million copy of DNA segment. तो इसका राइट आंसर है आपका बी है, जो है 20 जो है थर्मल साइकिल की रिक्वायरमेंट होती है। क्वेश्चन नंबर 160, if the water deliver from a source of discharge rate of 150 litre per second and reached the to agriculture field at the rate of 105 litre per second, the water conveyance efficiency will be. तो इसका राइट आंसर है आपका डी, जो होता है वाटर कन्वेंस एफिशिएंसी जो फार्मूला होता है आपका W F minus sorry W F upon W D multiply hundred होता है, जो आपका फील्ड में कितना वाटर पहुंचा और वाटर कितना डिलीवर हुआ। क्वेश्चन नंबर 161 काफ़ी इंपॉर्टेंट है, the most efficient channel cross section is. तो इसका राइट आंसर है आपका बी, आपका है ट्रेपिजॉइडल। क्वेश्चन नंबर 162, the distribution is said to be skewed if. तो इसका राइट आंसर है आपका बी होता है mean median mode. Question number 163, which measure of dispersion is based upon all the observation. तो इसका राइट आंसर है आपका सी होता है मीन डिविएशन। क्वेश्चन नंबर 164, mean deviation is least when जब मेजर फ्रॉम मीडियम। तो इसका राइट आंसर है बी, जब यह मीडियम को मेजर करता है तो इसकी जो डिविएशन होती है लिस्ट होती है। क्वेश्चन नंबर 165, which test is use to test the independent of two attribute. तो इसका राइट आंसर है आपका काई स्क्वायर टेस्ट जो है, right answer C. Question number 166, two independent variables have correlation. तो इसका राइट आंसर है नेगेटिव, जब correlation coefficient sorry. Question number 167, regression coefficient are independent of change of. तो इसका राइट आंसर है ए, जो है ओरिजिन। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा वीडियो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों इसके बाद 2020 और 2019 का पेपर हम सॉल्व कराएंगे और ज़्यादा समय बचा नहीं है दोस्तों UPCATET के एग्जाम के लिए। तो all the best, thank you so much. आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दें जिससे हमारा मोटिवेशन बना रहे। Again thank you so much.